ब्रेक के बाद स्वागत है आपका Cnews Bharat में। देश भर में दीपावली पर्व की धूम है। वहीं उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद जनपद की जिला जेल फतेहगढ़ की महिला बंदियों द्वारा निर्मित डिजाइनर मोमबत्ती और डिजाइनर मिट्टी के दियों से जिला जेल फतेहगढ़ रोशन होगा। जेल अधीक्षक भीमसेन मुकुंद ने बताया कि महिला बंदियों द्वारा आगामी दीपावली के त्योहार के लिए पूर्व वर्षों की भांति इस वर्ष भी महिला बैरक में डिजाइनर मिट्टी के दिए और डिजाइनर मोमबत्तियां बनाई गई हैं, जिसकी बिक्री जेल बंदी उत्पाद केंद्र के माध्यम से आम जनता के बीच की जा रही है। जेल में आने वाले मुलाकाती जेल के दिए और मोमबत्ती को काफी पसंद कर रहे हैं। इस वर्ष कारागार में ही बेकरी प्रशिक्षण केंद्र में निर्मित बिस्किट और मिठाई के रूप में निर्मित नान खटाई की भी खूब बिक्री हो रही है। जेल के बेकरी उत्पाद को जनपद स्तरीय अधिकारियों द्वारा भी काफी पसंद किया जा रहा है और उनके द्वारा इनकी खरीदारी भी की जा रही है। जेल के अधिकारी और कर्मचारियों द्वारा भी जेल के दिए और मिठाई की खरीदारी अपने परिवार के उपयोग के लिए की जा रही है। जेल की महिला बैरक में डिजाइनर दिए और मोमबत्ती निर्माण में महिला जेल बॉर्डर नगमा का विशेष सहयोग रहा है। नगमा के द्वारा प्रशिक्षण प्राप्त करके महिला बंदियों को प्रशिक्षण कर डिजाइनर दिए और मोमबत्ती बनाई जा रही है। जेल अधीक्षक भीमसेन मुकुंद ने जानकारी देते हुए आगे क्या कुछ बताया, सुनिए।
सर, दीपावली के त्यौहार आ रहा, दीपावली के त्यौहार को लेकर जो है कि जेल में महिला बंदी हैं, मोमबत्तियाँ बना रही हैं। किस प्रकार की मोमबत्तियाँ बना रही है और क्या उनका उपयोग किया जाएगा?
जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारतवर्ष में दीपावली त्यौहार जो है सबसे बड़े त्यौहार के रूप में मनाया जाता है और पूरे भारतवर्ष में इसको मनाते हैं। तो जेल में भी बंदियों में इसके प्रति बहुत उत्साह है और महिला बैरक में हमारी जो महिला बंदी हैं वो पूर्व की भांति जो है डिजाइनर मोमबत्तियां और डिजाइनर दियों का निर्माण कर रही हैं। इनको जो है वो बाजार में भी बेचा जाएगा और जेल के अंदर भी इसका इस्तेमाल किया जाएगा। बहुत से हमारे कर्मचारी हैं वो भी खरीद लेते हैं, अधिकारी लोग भी खरीदते हैं और स्थानीय प्रशासनिक जो अधिकारी हैं वो भी इसको खरीदते हैं जो कारागार पर आते हैं। इसके लिए हमने कारागार के बाहर एक रिटेल आउटलेट बनाया हुआ है जिस पर इनकी दीयों की बिक्री और मोमबत्ती दीयों की बिक्री की जाएगी।
सर, आपकी जो है जेल में एक यूनिक जो है मोमबत्ती बनाई गई जो कांच के उसमें बनाई गई है, तो मतलब एक अलग से मतलब उसमें जो दिखाई दे रही।
ये हाँ, ये जेल की मोमबत्ती है जो कि एक जार के अंदर है। बेसिकली जो कैंडल लाइट डिनर होता है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है और ये बहुत इसकी लाइफ जो है वो लॉन्ग लाइफ होती है, बहुत दिनों तक चलती है, बहुत जल्दी इसका मोम जेल ख़त्म नहीं होता है क्योंकि वो एक जार के अंदर ही रहता है तो जलता कम है, इसकी लाइफ अधिक होती है।
क्या इसको जो है कि अपने यहाँ जो है काउंटर पर लगा के बिकवाई जाएंगी, उसके अलावा और लोगों को भी प्रोत्साहित किया जाएगा इस चीज़ के लिए?
हाँ, हमने पहले भी इसका व्यापक प्रचार प्रसार किया था। यहाँ के स्थानीय दुकानदार भी कुछ खरीद कर लेकर थे लोकल लोग, और अभी भी इस बार भी लोकल लोगों को भी उपलब्ध कराई जाएगी और जेल के रिटेल आउटलेट से भी इसकी बिक्री कराई जाएगी।
फर्रुखाबाद से सी न्यूज़ संवाददाता आदेश शर्मा की रिपोर्ट। देखा जाए तो वाकई ये सराहनीय पहल है। जेल के अंदर रहते हुए भी महिलाएं सशक्त और आत्मनिर्भर बन रही हैं। इन महिलाओं से बाकी महिलाओं को भी प्रेरणा लेने की जरूरत है ताकि वो भी आत्मनिर्भर बन सके। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat.